Hello, welcome back to my channel Psychology Spirit. और आज हम करेंगे वाइगॉट्स्की की सोशल कल्चरल थ्योरी। मेरी ये वीडियो आपको टीचर रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें हेल्प करेगी, साथ में MA Psychology वाले स्टूडेंट्स को भी हेल्प करेगी। तो मेरी ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Lev Vygotsky का पूरा नाम लेव सिमियोनोविच वाइगॉट्स्की है और इनका लाइफ स्पैन 17 नवंबर 1896 से 11 जून 1934 तक रहा है और ये रशियन साइकोलॉजिस्ट हैं। इन्होंने जो अपनी फील्ड में काम किया है वो है साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट इन चिल्ड्रन, और इनका जो सबसे ज़्यादा योगदान जो रहा है वो है cultural historical psychology, ZPD जिसको कहते हैं zone of proximal development and inner speech. इनकी थ्योरी का नाम Socio - Cultural Theory है और इनका मानना था कि बच्चा जो कुछ भी सीखता है वो अपने समाज और संस्कृति के माध्यम से सीखता है, लेकिन लैंग्वेज यानी भाषा उसमें अहम भूमिका निभाती है नॉलेज को ट्रांसफ़र करने में। इनका मानना था कि बच्चे के ऊपर सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो है वो समाज और संस्कृति का पड़ता है। समाज और संस्कृति में ज्ञान पहले से ही है, वो एक दिन में नहीं बना है। तो हमारे अब कुछ आगे बेसिक कॉन्सेप्ट्स आते हैं जिसमें आता है सोसाइटी, लैंग्वेज, कल्चर, थॉट्स और इंटरनलाइजेशन। तो इसको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे वन बाय वन करके। तो पहला आता है सोसाइटी। मानव एक सामाजिक प्राणी है और हम अपने समाज से बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, जैसे मॉरल वैल्यूज हो गए। सामाजिकरण बच्चे में शुरू से ही डेवलप हो जाती है जब वह पहले दूसरे लोगों के साथ कांटेक्ट में आता है। सबसे पहला सोशल एजेंट फैमिली होता है, उसके बाद आते हैं पीयर्स हो गया, स्कूल हो गया, नेबर हो गए, तो ये आते हैं। तो सबसे पहला जो सोशल एजेंट वो फैमिली होता है। तो बच्चा शुरू से ही समाज के टच में रहता है और चीज़ों को सीखता है। बच्चा समाज के अकॉर्डिंग चलने की कोशिश करता है, बच्चा समाज के अकॉर्डिंग चलने लगता है। तो वाइगॉट्स्की कहते हैं कि बच्चे के डेवलपमेंट में social interaction important role play करता है। समाज में ज्ञान पहले से ही है और वो हजारों सालों में क्रिएट हुआ है। हम इस ज्ञान को एज it is लेते हैं तो हम जल्दी सीखेंगे और हमारी नॉलेज बढ़ेगी। जैसे बच्चों को बताया जाता है कि झूठ नहीं बोलना चाहिए, चोरी नहीं करनी चाहिए, तो इनका ये नहीं है कि इनको पहले एग्जाम्पल क्रिएट किए कराए जाते हैं। ये चीज़ बच्चा अपने घर से, अपने समाज से सीखता है कि ये चीज़ें गलत होती हैं या हमें बड़ों का आदर करना चाहिए। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये हमारी मॉरल वैल्यूज़ हैं जो हम अपनी फैमिली से, अपने समाज से सीखते हैं।
तो समाज हमारे डेवलपमेंट में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। यहाँ बच्चा अपने आप को समाज से जोड़ने की कोशिश करता है। हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, बच्चे का जो भाषा का विकास होता है वो समाज के द्वारा ही होता है। ठीक है, बच्चा अपना समाज के द्वारा लैंग्वेज को सीखता है कि किस तरीके से सोसाइटी जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे डेवलपमेंट में। तो ये था सोसाइटी। नेक्स्ट आता है कल्चर। कल्चर हमें अनुमति देता है कि आप अपने समाज में आपस में बातचीत कर सकें, मिलकर प्रॉब्लम सॉल्व कर सकें और अपनी नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर सकें। कल्चर के अंदर बहुत सारे सोशल एस्पेक्ट्स आते हैं, जैसे अलग अलग कल्चर की अलग अलग भाषा होती है, अलग रिलीजन होता है, अलग वेशभूषा, अलग रीति रिवाज, अलग खान पान और अलग म्यूजिक होता है। किस तरीके से बिहेव करते हैं लोगों के साथ, ये सब चीज़ें भी कल्चर में आती हैं और, और ये सब चीज़ें हमारे डेवलपमेंट में हेल्प करती है। लेकिन लैंग्वेज माध्यम से ही हम ये सब चीज़ें सीख पाते हैं। जैसे एग्जाम्पल हो गया कंप्यूटर है, इंटरनेट है। यहाँ बच्चा एक्टिव लर्नर होता है, जहाँ वो अपने समाज और संस्कृति के साथ तालमेल बिठाने की कोशिश करता है। तो ये है हमारा कल्चर। नेक्स्ट आता है लैंग्वेज। भाषा एक माध्यम है जहाँ हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। भाषा और थॉट आपस में इंटरडिपेंडेंट होते हैं। जैसे आपने अक्सर लोगों को कहते सुना होगा कि सोच समझकर बोलिएगा, तो इसका मतलब हमारी लैंग्वेज में थॉट अहम भूमिका निभाती है। तो लैंग्वेज और थॉट जो हैं वो एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। ठीक है, तो पहले सोचना है और उसके बाद बोलना है। नेक्स्ट आता है इंटरनलाइजेशन। इंटरनलाइजेशन का मतलब होता है समावेशन। मतलब छोटा बच्चा ज़्यादातर चीज़ें अपने कल्चर से सीखता है, चीज़ों को एज इट इज़ लेता है। तो नॉलेज का एज इट इज़ लेना ही इंटरनलाइजेशन कहलाता है, समावेशन कहलाता है। नेक्स्ट आता है हमारे थ्री मेजर थीम्स, जो हमने देखे हैं कि क्या क्या है और ये इस थ्योरी में किस तरीके से अपना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ये हम देखेंगे। सबसे पहला आता है सोशल इंटरेक्शन। यहाँ बच्चा समाज के साथ अपने लिंक बनाता है और समाज से इंटरेक्ट भी करता है। तो वाइगोत्स्की कहता है बच्चा खुद नॉलेज कंस्ट्रक्ट करता है समाज के द्वारा और लैंग्वेज भाषा के माध्यम से बच्चा अपना नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करता है। बच्चा कुछ प्रॉब्लम तो खुद सॉल्व करता है, लेकिन अगर बच्चों के पास चैलेंजिंग प्रॉब्लम आती है तो उनको ज़रूरत होती है सोशल एजेंट्स की। तो ये था हमारा सोशल इंटरेक्शन। सेकंड आता है एम के ओ।
एमकेओ का मतलब होता है मोर नॉलेजेबल अदर्स। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर बच्चा कोई एक्टिविटी करता है और बच्चे से वो एक्टिविटी नहीं होती है ट्राई करने के बाद भी, लेकिन अगर बच्चे को हल्का सा हिंट मिल जाए तो बच्चा प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेगा। तो वहां पे क्या करेगा, कोई भी जो उससे ज़्यादा, जो उस बच्चे से ज़्यादा नॉलेज जो रखता है, वो उसका पीयर्स भी हो सकते हैं, उसके पेरेंट्स भी हो सकते हैं, उसके टीचर्स भी हो सकते हैं, या कोई भी मोर नॉलेजेबल पर्सन हो सकता है जो उससे ज़्यादा नॉलेज रखता है और उसको वो चीज़ आती है, तो वो उसको हल्का सा हिंट देगा और जिसके कारण बच्चा उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेगा। यहाँ पर सिर्फ बच्चों को हिंट देना है या कोई क्यूज देने हैं, ठीक है, जिससे कि बच्चा उसके बाद अपने आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सक सॉल्व कर सकेगा। जैसे कि इसमें हम कंप्यूटर का भी यूज़ कर सकते हैं, हम इंटरनेट का भी यूज़ कर सकते हैं, किसी टेक्नोलॉजी और टूल्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये क्या होता है हमारा मोर नॉलेजेबल अदर्स। नेक्स्ट आता है ZPD। ZPD मतलब होता है संभावित विकास का क्षेत्र, कि बच्चा ये चीजें सीख सकता है। बच्चे के संज्ञान को बेहतर बनाने के लिए ZPD का प्रयोग किया गया है। हमें बच्चे को चुनौतीपूर्ण एक्टिविटीज देनी चाहिए और एक्टिविटीज ना ज्यादा इजी हो ना ज्यादा मुश्किल हो कि बच्चा कर ही ना पाए, और ना ही इतनी इजी हो कि बच्चे उसको करने से बोर हो। चाहता है स्कैफोल्डिंग। इसमें बच्चा अपने आप ट्राई करेगा बट इससे सॉल्व नहीं होगा, लेकिन अगर उसको हिंट मिल जाए तो वह सॉल्व कर लेगा। और जो हिंट है वो कौन देगा, मोर नॉलेजेबल अदर्स जो है वो उसको हिंट देंगे। जो उस बच्चे को वो हिंट मिलेगा उसी को कहते हैं स्कैफोल्डिंग। स्कैफोल्डिंग का मतलब ही होता है सहारा देना, और सहारा कोई भी दे सकता है, teacher, intelligent students, most intelligent person, peers etcetera. बच्चा अगर बहुत लो लेवल पर होगा तो बहुत सारी स्कैफोल्डिंग देनी पड़ेगी, और बच्चे का लेवल बढ़ जाएगा तो धीरे धीरे स्कैफोल्डिंग को कम करना पड़ेगा। तो ये है हमारा स्कैफोल्डिंग। इसमें एक थंब रूल याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन में पूछा जाता है कि उस हेल्प, हिंट या क्यूज या फिर गाइडेंस को क्या कहते हैं, तो वो होता है स्कैफोल्डिंग, ठीक है, क्योंकि स्कैफोल्डिंग का मतलब होता है सहारा देना, हल्का सा हिंट बच्चों को देना। अगर पूछा जाए कि वो कॉन्सेप्ट क्या है तो वो है ZPD। ZPD मतलब होता है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। तो हम अब इस डायग्राम को समझते हैं, ZPD and scaffolding. Scaffolding का मतलब मैंने आपको बताया था सहारा देना या सहयोग देना, तो बच्चों की हेल्प करना, उनको हिंट देना, उनको क्यूज देना, तो ये सब चीज़ें आती है हमारी स्कैफोल्डिंग में। ZPD होता है संभावित विकास का क्षेत्र कि यहाँ बच्चा कर लेगा।
अब आता है, बीच में लिखा हुआ है what I can learn on my own. ये वो वाली चीज़ें हैं जो बच्चा एक दो बार ट्राई करेगा और बच्चे से खुद सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। इसमें उसको किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है, बच्चे को हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ बच्चा एक दो बार खुद ट्राई करेगा और बच्चा इजीली कर लेगा। नेक्स्ट आता है what I can learn with help, जिसको हमने कहा जेड पी डी। ये वो वाला कॉन्सेप्ट है ये या ये वो वाला क्षेत्र है जहाँ पर बच्चे जहाँ पर बच्चा ट्राई तो करेगा, लेकिन अगर उसको हल्का सा हिंट मिल जाएगा तो बच्चा उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेगा। तो यहाँ पर बच्चा सीख सकता है, लेकिन कब सीख सकता है? जब उसको हल्का सा हिंट या क्यू मिल जाएगा। तो ये क्या है? ये इसको कहते हैं हम जेड पी डी, मतलब बच्चे का संभावित विकास का क्षेत्र है कि ये बच्चा कर सकता है। ठीक, एग्जाम्पल लेते हैं, जब पेरेंट्स बच्चे को साइकिल चलाना सिखाते हैं तो पेरेंट्स पीछे से साइकिल को पकड़ के रखते हैं और बच्चा चला रहा होता है, तो वो क्या है? वो सहारा दे रहा है, वो स्कैफोल्डिंग है। और जब बच्चे ने बिना सहारे के चीज़ों को चलाना सीख लिया तो वो क्या है? साइकिल चलाना क्या है? एक संभावित विकास का क्षेत्र है कि बच्चा ये कर लेगा, लेकिन अगर उसको हल्का सा हिंट उसमें मिल जाएगा तो बच्चा इजीली कर लेगा, ठीक है। अकेला नहीं कर पाएगा, लेकिन हिंट मिलने के बाद या थोड़ा सा सपोर्ट मिलने के बाद बच्चा उस चीज़ को कर लेगा, तो उसको हम क्या कहते हैं? स्कैफोल्डिंग। और जो बच्चा साइकिल चलाना सीख सकता है उसको हम कहते हैं जेड पी डी, ठीक है। तो यहाँ पर जो मोर नॉलेजेबल पर्सन है वो इसमें हेल्प कर सकता है, या हमारे कोई टूल्स एंड टेक्नोलॉजी जो है इसमें हेल्प कर सकता है। नेक्स्ट आता है बियॉन्ड माय रीच, जो सबसे बाहर वाला सर्कल है उसमें लिखा हुआ है बियॉन्ड माय रीच। इसका मतलब है कि बच्चे को कोई अगर हेल्प में, अगर बच्चे को कोई हेल्प भी मिल जाएगी तो भी बच्चा नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये एक गैप है। जेड पी डी क्या है? ये एक गैप है जो बच्चा खुद कर पाएगा उसके और जो बच्चा नहीं कर पाएगा विदाउट किसी हेल्प के, उसके बीच का गैप है जेड पी डी। जेड पी डी में क्या है, अगर बच्चे को हल्का सा सपोर्ट मिल जाता है, हल्की सी क्यूज मिल जाती है, तो बच्चा इजीली उस चीज़ को सॉल्व कर लेगा। हमें बच्चे को पूरा सॉल्व करके नहीं देना है, हमें सिर्फ बच्चे को हल्का सा सहारा देना है, हल्का सा पुश करना है और बच्चा उस चीज़ को सॉल्व कर लेगा। तो ये था हमारा Z P D and scaffolding. Next ये जो पिक्चर है ये है लैंग्वेज की, और इसमें स्टेजेस बताई गई हैं कि लैंग्वेज की तीन स्टेजेस होती हैं। पहली आती है सोशल स्पीच, जो चेंज हो जाती है प्राइवेट स्पीच में, और फिर प्राइवेट स्पीच जो है वो चेंज हो जाती है इनर स्पीच में। तो देखते हैं वन बाय वन। सबसे पहला आता है सोशल स्पीच। सोशल स्पीच को हम एक्सटर्नल स्पीच भी कहते हैं। इस स्टेज में बच्चा दूसरे के बिहेवियर को कंट्रोल करता है, जैसे बच्चा रोता है या चिल्लाता है। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे बच्चा कहता है आई वांट मिल्क, तो पेरेंट्स उसी के अकॉर्डिंग काम करते हैं और उसको दूध ला कर देते हैं। तो ये क्या है, बच्चे दूसरे के बिहेवियर को कंट्रोल करते हैं।
सेकंड आता है प्राइवेट स्पीच, जिसको कहते हैं व्यक्तिगत वाक। ये तीन से सात साल तक के बच्चे में होता है। इसमें बच्चा बड़बड़ा रहा होता है और प्राइवेट स्पीच जो है वो चेंज हो जाती है इनर स्पीच में। प्राइवेट स्पीच का एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे जैसे छोटा बच्चा जो है वो अपने खिलौनों से खेल रहा होता है तो वो बड़बड़ा रहा होता है कि मेरे टेडी बियर को भूख लगी है। तो छोटे बच्चे जो हैं वो अपने खिलौनों के साथ खेल रहे होते हैं और साथ में उनसे बातें भी कर रहे होते हैं, बड़बड़ा रहे होते हैं उनके साथ। नेक्स्ट आता है इनर स्पीच। ये फाइनल स्टेज है स्पीच डेवलपमेंट की। ये साउंडलेस या इनर स्पीच होती है। नेक्स्ट आता है इनर स्पीच। ये फाइनल स्टेज है स्पीच डेवलपमेंट की। ये साउंडलेस या इनर स्पीच होती है। ये speech older children and adults use करते हैं। इस स्टेज में बच्चे अपने दिमाग में ही चीज़ों को काउंट करते हैं, ठीक है, या बच्चे माइंड में ही बिना बोले चीज़ों को सॉल्व करते हैं। तो वाइगॉस्की के अनुसार बच्चे के बड़बड़ाने से नॉलेज कंस्ट्रक्ट होती है। तो ये जो है सोशल स्पीच जो है वो प्राइवेट स्पीच में चेंज होता है और प्राइवेट स्पीच जो है वो इनर स्पीच में चेंज होती है। नेक्स्ट आता है स्कूल इम्प्लीकेशन कि इस थ्योरी को हम स्कूल में किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला आता है सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट। ये शुरू से ही डिस्कस होते आ रहा है कि इसका मतलब होता है कि बच्चे जो हैं वो ज़्यादा चीज़ें जो है वो समाज से सीखते हैं। उनकी जो नॉलेज कंस्ट्रक्ट होती है वो समाज के द्वारा होती है। समाज जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है उनके डेवलपमेंट में और यहाँ पर बच्चा जो है वो सोशल या ग्रुप में एक्टिविटीज़ करता है। तो ये है हमारा सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट। उसके बाद आता है कोलाबोरेशन एक्टिविटीज़। यहाँ पर होता है इसमें सिर्फ बच्चे होंगे और आपस में एक दूसरे की हेल्प करेंगे, इसमें टीचर नहीं होगा। तो कोलाबोरेशन एक्टिविटीज़ में सिर्फ बच्चे होंगे, टीचर नहीं होगा और बच्चे ही आपस में एक दूसरे की हेल्प कर रहे होंगे। नेक्स्ट आता है पीयर ट्यूटरिंग। यहाँ पर एक बच्चा मोस्ट इंटेलिजेंट या दूसरे बच्चे को सिखाएगा। एक मोस्ट इंटेलिजेंट बच्चा दूसरे बच्चे को सिखाएगा। सिर्फ यहाँ पे दो बच्चे होंगे और एक सिखाने वाला और दूसरा सीखने वाला। ये होता है पीयर ट्यूटरिंग। नेक्स्ट आता है कॉग्निटिव अप्रेंटिसशिप, जिसमें सिर्फ एक बच्चा और एक टीचर होगा। एक ही टीचर एक ही बच्चे को गाइड करेगा, जैसे कि होम ट्यूशन्स में होते हैं। तो नेक्स्ट आता है रेसिप्रोकल टीचिंग। इसमें बच्चे भी और टीचर भी होंगे। इसमें टीचर एज अ स्टूडेंट होगा। इसमें बच्चे टीचर की थिंकिंग को चैलेंज कर सकते हैं। नॉर यहाँ बच्चे और टीचर दोनों आपस में सीख रहे होते हैं। तो ये होता है हमारा रेसिप्रोकल टीचिंग। नेक्स्ट आता है गाइडेड इंस्ट्रक्शन। यहाँ पर बच्चे और टीचर होंगे और यहाँ टीचर उन्हें गाइड कर रहा होगा। ये यूज़ होता है जहाँ पे डेंजरस टास्क होते हैं, जैसे कि केमिस्ट्री लैब हो गया। करेंगे बच्चे ही, लेकिन सिर्फ टीचर उनको स्टेप बताएगा। तो ये होता है हमारा गाइडेड।
बच्चा अगर लो लेवल पर है तो बहुत सारी स्कैफोल्डिंग्स देनी पड़ेगी। जब बच्चे का लेवल बढ़ जाएगा तो धीरे धीरे स्कैफोल्डिंग्स को हमें कम करना पड़ेगा। तो ये थी हमारी वाइगोत्स्की की थ्योरी। करते हैं हम की थ्योरी में अंतर क्या है। तो जो जीन पियाजे थे वो हमारे स्विट्ज़रलैंड के हैं और Lev Vygotsky जो थे वो रशिया के थे। नेक्स्ट आता है जीन पियाजे जो है वो कंस्ट्रक्टिविस्ट थे, हैं दोनों ही कंस्ट्रक्टिविस्ट। एक कहता है वो अपने फिजिकल वर्ल्ड के साथ इंटरेक्ट करके सीखता है, अकेला सीखता है, लेकिन जो Lev Vygotsky कहते हैं कि बच्चा जो सीखता है वो सोशल कंस्ट्रक्टिव, समाज के द्वारा, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट समाज के द्वारा चीज़ों को सीखता है, बच्चे का डेवलपमेंट होता है। जीन पियाजे ने स्टेजेस दी हैं, Lev Vygotsky ने कोई स्टेजेस नहीं दी है। नेक्स्ट वापस वही है जो अभी समझाया कि यहाँ बच्चा अपने फिजिकल वर्ल्ड के साथ इंटरेक्शन करके चीज़ों को सीखता है, उनको इम्पोर्टेंस दी गई है, और Lev Vygotsky जो है वो सोशल वर्ल्ड के साथ सीखता है, उसको इम्पोर्टेंस दी गई है। पियाजे के अनुसार पहले बच्चे का विकास होता है, फिर अधिगम होता है, और वाइगोत्स्की के अनुसार पहले अधिगम होता है फिर विकास होता है, मतलब पहले लर्निंग होगी बाद में डेवलपमेंट होगा। जीन पियाजे जो है वो इंडिविजुअल एक्टिविटी पर जोर देता है कि बच्चा खुद करके सीखता है, लेकिन Lev Vygotsky सोशल एक्टिविटी पर जोर देता है कि बच्चा समाज के द्वारा समाज समाज के साथ इंटरेक्ट करके चीज़ों को सीखता है। वो भी जीन पियाजे की थ्योरी का नाम जो था वो कॉग्निटिव कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच या कॉग्निटिव डेवलपमेंट या इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट था, लेकिन Lev Vygotsky की जो थ्योरी है वो है सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट। जीन पियाजे ने बच्चे के बड़बड़ाने को ईगोसेंट्रिक स्पीच कहा है और साथ में ये भी कहा है कि बच्चे का इससे कोई नॉलेज कंस्ट्रक्ट नहीं होती है। लेकिन Lev Vygotsky Lev Vygotsky ने ईगोसेंट्रिक स्पीच को, मतलब बच्चे के बड़बड़ाने को प्राइवेट स्पीच कहा है, जिसको कहते हैं व्यक्तिगत वार्ता। और वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे के बड़बड़ाने से नॉलेज कंस्ट्रक्ट होती है और प्राइवेट और प्राइवेट स्पीच जो है वो इनर स्पीच में चेंज हो जाती है। और ये थी हमारी वाइगोत्स्की की थ्योरी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट थ्योरी के साथ। Okay, bye bye.